Welcome guys. तो जैसे कि हम बात कर रहे थे एग्रीकल्चर से पूछे जाने कुछ विशेष नाम या उपनाम के बारे में, तो जिसका पार्ट नंबर हम सेकंड क्लियर करेंगे। इसे ऑलरेडी हम पार्ट फर्स्ट क्लियर कर चुके हैं। अगर आपने वो पार्ट नहीं देखा है तो लिंक आपको आई बटन पे देखने को मिल जाएगी, वहाँ से आप पार्ट फर्स्ट को क्लियर कर सकते हो। ठीक है, तो चलिए फिर आज इस टॉपिक को कंप्लीट कर लेते हैं। और जितने भी जो आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस पूछे जाते हैं विशेष नाम या उपनाम से, उन सभी को यहाँ पर हम क्लियर कर लेते हैं। ठीक है, तो इसलिए याद रखिएगा वीडियो को आपको एक बार पूरा ज़रूर देख लेना है, जिससे कि आपको जितने भी यहाँ पर नाम है जो भी आपको एग्जाम में पूछे जाते हैं वो सभी यहाँ पर याद हो जाएंगे। ठीक है, तो चलिए फिर आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं। इसके साथ साथ अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और पास के बेल आइकन को ज़रूर दबा दे, जिससे जब भी हमारे कोई क्लास लगेगी तो वो आपको नोट के साथ साथ मिलती रहेगी। ठीक है, तो चलिए फिर आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं। आज कुछ नया सीख लेते हैं। तो नेक्स्ट पॉइंट की हम बात करेंगे, अगर आपसे पूछता है कि चारा फसलों का राजा किसे बोला जाता है, तो आपको क्या याद रखना है, याद रखिएगा बरसीम को बोला जाता है। और अगर आपसे पूछता है चारा फसलों की रानी किसे बोला जाता है, तो वो किसे बोला जाता है, याद रखिएगा वो बोला जाता है रंजका फसल को बोला जाता है। राजा बरसीम को बोला जाता है और रानी रंजका फसल को बोला जाता है। इसके साथ साथ याद रखिएगा अगर आपसे पूछता है बरसीम, तो बरसीम का याद रखिए एक और नाम होता है और वो क्या बोला जाता है, इसे याद रखिएगा, इसे बोला जाता है इजिप्शियन क्लोवर। क्या बोला जाता है इसे? इजिप्शियन क्लोवर के नाम से भी इसे जाना जाता है। और जबकि अगर हम बात करते हैं रेंज का, तो रेंज का, का भी याद रखिए एक दूसरा नाम है, वो क्या होता है, अल्फा अल्फा। क्या होता है, अल्फा अल्फा। तो याद रखिएगा अगर आपसे पूछता है इजिप्शियन क्लोवर के नाम से, तो इजिप्शियन क्लोवर के नाम से बरसीम को जाना जाता है, और अल्फा अल्फा के नाम से तो अल्फा अल्फा को रेंजका के नाम से जाना जाता है। ठीक है, याद रहेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं जिसमें आपसे पूछा गया है, और जो कि आपको याद रखिएगा ऑलरेडी कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है, तो इसका आपको विशेष ध्यान रखना है कि फलों का राजा, रसाल, कल्पतरु, अतिसौरभ या फिर बाथरूम फल, ये सारे नाम याद रखिएगा किसके होते हैं, आम के ही होते हैं। और इनमें से जो ज़्यादातर आपको पूछा जाता है वो पूछा जाता है फलों का राजा और बाथरूम फल। तो बाथरूम फल और फलों का राजा किसे बोला जाता है, आम को बोला जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे जिसमें आपसे पूछा गया है कि दलहनों का राजा किसे बोला जाता है, तो बोला जाता है याद रखिएगा चना फसल को बोला जाता है। किंग ऑफ पल्सेस किसे बोला जाता है, चना फसल को बोला जाता है। और अगर आपसे पूछता है याद रखिएगा क्वीन ऑफ पल्सेस मतलब दलहनों की रानी, राजा तो हमने जान लिया कि राजा चने को बोला जाता है, लेकिन रानी किसे बोला जाता है, तो रानी बोला जाता है याद रखिएगा मटर को बोला जाता है। किसे बोला जाता है, मटर को बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे जिसमें पूछा गया है कि ऋतुओं का राजा, ऋतुओं का राजा मतलब किंग ऑफ सीजन्स किसे बोला जाता है, तो वो बोला जाता है याद रखिएगा बसंत ऋतु को, क्योंकि आपको पता ही होगा बसंत ऋतु है सबको अच्छी लगती है, सबको मन को भाती है, इसलिए याद रखिएगा इसको किसकी श्रेणी दी गई है, किसकी श्रेणी दी गई है? याद रखिएगा ऋतुओं का राजा के नाम से भी इसे जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे जिसमें आपसे पूछा गया है कि मसाला का राजा किसे बोला जाता है? तो याद रखिएगा किंग ऑफ स्पाइसेस, मसालों का राजा किसे बोला जाता है? काली मिर्च को बोला जाता है। और अगर आपसे पूछता है याद रखिएगा क्वीन ऑफ स्पाइसेस, तो क्वीन किसे बोला जाता है? याद रखिएगा वो बोला जाता है इलायची को बोला जाता है। राजा तो किसे बोला जाता है? काली मिर्च को बोला जाता है। और क्वीन किसे बोला जाता है? याद रखिएगा इलायची को बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे जिसमें आपसे पूछा गया है कि शीतोष्ण फलों का राजा किसे बोला जाता है? तो शीतोष्ण फलों का राजा बोला जाता है याद रखिएगा सेब को बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे जिसमें आपसे पूछा गया है कि सब्जियों का राजा किसे बोला जाता है? तो याद रखिएगा किंग ऑफ वेजिटेबल्स, मतलब सब्जियों का राजा आलू को बोला जाता है। और अगर आपसे पूछता है याद रखिएगा सब्जियों की रानी, ठीक है, आज का हमारा जो लेक्चर है इसका आपका जो फर्स्ट क्वेश्चन बनता है, जो कि आप सभी को ही इसका राइट आंसर बताना है कि सब्जियों की रानी किसे बोला जाता है। ये आप सभी को डायरेक्ट कमेंट करना है, तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताइए कि सब्जियों की रानी किसे बोला जाता है। ठीक है, राजा तो हमने आपको आपको बता ही दिया है कि सब्जियों का राजा आलू को बोला जाता है, लेकिन रानी किसे बोला जाता है? तो जल्दी से कमेंट सेक्शन में बताइए कि सब्जियों की रानी किसे बोला जाता है। ठीक है, जब तक हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे कि लेडीज फिंगर के नाम से किसे जाना जाता है, तो याद रखिएगा लेडी फिंगर के नाम से भिंडी को, या फिर याद रखिएगा भिंडी को ओकरा के नाम से जाना जाता है। अगर आपसे पूछता है लेडी फिंगर या फिर आपसे पूछता है ओकरा, तो किसे बोला जाता है? याद रखिएगा भिंडी को बोला जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे जिसमें आपसे पूछा गया है कि नदियों की भूमि, तो याद रखिएगा नदियों की भूमि लैंड ऑफ रिवर्स किसे बोला जाता है? आंध्र प्रदेश को बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है जो कि काफी अच्छा क्वेश्चन है और कई बार आपको पूछा जा चुका है एग्जाम में कि जादुई बीन किसे बोला जाता है? तो याद रखिएगा जादुई बीन सोयाबीन को बोला जाता है। किसे बोला जाता है? सोयाबीन को बोला जाता है। विजार्ड बीन के नाम से भी इसे जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि मानव द्वारा निर्मित प्रथम धान्य निर्मित, याद रखिएगा मानव द्वारा निर्मित प्रथम धान्य फसल कौन सी होती है? क्या पूछा गया है? प्रथम धान्य फसल कौन सी होती है? तो होती है याद रखिएगा ट्रिटिकेल होती है। कौन सी होती है? ट्रिटिकेल होती है। और ट्रिटिकेल को याद रखिएगा किन के संकरण से इसे तैयार किया गया था, वो किया गया था याद रखिएगा गेहूं इंटू राई के। गेहूं और राई का जब संकर करवाया गया था, जब इनका क्रॉस करवाया गया था, तब कौन सी रिलीज की गई थी? याद रखिएगा ट्रिटिकेल। और ट्रिटिकेल क्या होती है? याद रखिएगा मानव निर्मित प्रथम धान्य फसल होती है। ठीक है, याद रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे जिसमें आपसे पूछा गया है कि कृषि की प्रधान कुंजी मतलब मास्टर की ऑफ एग्रीकल्चर किसे बोला जाता है? तो वो बोला जाता है याद रखिएगा फास्फोरस तत्व को बोला जाता है। कृषि की प्रधान कुंजी मतलब मास्टर की ऑफ एग्रीकल्चर किसे बोला जाता है? फास्फोरस को बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि चमत्कारी फल किसे बोला जाता है? तो बोला जाता है याद रखिएगा कीवी फल को बोला जाता है। किसे बोला जाता है? कीवी फल को बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि प्रकृति का घनिष्ठतम संपूर्ण आहार किसे बोला जाता है? तो वो बोला जाता है याद रखिएगा दुग्ध को बोला जाता है।
प्रकृति का घनिष्ठतम संपूर्ण आहार किसे बोला जाता है? दुग्ध को बोला जाता है। और आप सभी को ही पता होगा कि दूध में याद रखिएगा सबसे ज़्यादा या फिर सबसे कम जो पोषक तत्व होता है वो कौन सा होता है? सबसे पहले तो याद रखिएगा दूध में आयरन की कमी होती है। किसकी कमी होती है? दूध में आयरन की कमी होती है। और अगर आपसे पूछता है किसकी अधिकता होती है, मतलब अधिक मात्रा में कौन सा होता है, तो होते हैं याद रखिएगा कैल्शियम व फास्फोरस होता है। अधिक मात्रा में कैल्शियम व फास्फोरस, और जिसकी कमी होती है वो कौन सा होता है? आयरन। और अगर हम बात करें याद रखिएगा विटामिन, तो विटामिन सी की भी दूध में कमी होती है। विटामिन सी और आयरन इन दोनों की याद रखिएगा दूध में कमी पाई जाती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं जिसमें आपसे पूछा गया है कि ओल्डेस्ट फ्रूट, प्राचीन फल कौन सा होता है, तो वो होता है खजूर। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे जीवन का भौतिक आधार। याद रखिएगा यहाँ पर आपसे क्या पूछा है, जीवन का भौतिक आधार किसे माना गया है, तो ये तो आपने बायो में पढ़ा होगा कि जीवन का भौतिक आधार याद रखिएगा जीव द्रव्य को बोला जाता है। किसे बोला जाता है? जीव द्रव्य को बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि निर्धन मनुष्य का पशु किसे बोला जाता है, तो वो बोला जाता है याद रखिएगा भेड़ को बोला जाता है। निर्धन मनुष्य का पशु किसे बोला जाता है? भेड़ को बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि निर्धन मनुष्य की कामधेनु किसे बोला जाता है, तो वो बोला जाता है याद रखिएगा बकरी को बोला जाता है। निर्धन मनुष्य की कामधेनु किसे बोला जाता है? बकरी को बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि निर्धन मनुष्य की फसल किसे बोला जाता है, तो ये बोला जाता है याद रखिएगा बाजरा को बोला जाता है। अब यहाँ पर याद रखिएगा जो निर्धन से संबंधित है ना, ये क्वेश्चन भी आपको एग्जाम में देखने को मिल जाते हैं, तो इनका भी आपको विशेष ध्यान रखना है। ठीक है, तो याद रखिएगा अगर आपसे पूछता है निर्धन मनुष्य की कामधेनु, तो कामधेनु तो बोला जाता है बकरी को। अगर आपसे पूछता है निर्धन मनुष्य की फसल, तो ये बोला जाता है बाजरा को। अगर आपसे पूछता है निर्धन मनुष्य का सेब, तो ये बोला जाता है बेर को। और अगर आपसे पूछता है निर्धन मनुष्य की मूल फसल, तो होती है याद रखिएगा टोपिया का। कौन सी होती है? टोपिया का होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे जिसमें आपसे पूछा गया है कि पेय फसलों की रानी, पेय फसलों की रानी किसे बोला जाता है? चाय को बोला जाता है। धान्यों की रानी किसे बोला जाता है? मक्का को बोला जाता है। पुष्पों की रानी किसे बोला जाता है? गुलदाउदी को बोला जाता है। और चारा फसलों की रानी किसे बोला जाता है? लोटसन या रेंजका को बोला जाता है। और फलों की रानी किसे बोला जाता है? लीची या मैंगो स्टीन को जाना जाता है। दोबारा से देख लीजिए, धान्यों की रानी मक्का को बोला जाता है, पुष्पों की रानी गुलदाउदी को कहा जाता है, चारा फसलों की रानी लोटसन या रिंजका को बोला जाता है, और फलों की रानी लीची या मैंगो स्टीन को बोला जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे जिसमें आपसे पूछा गया है कि अंगूर की रानी, क्वीन ऑफ ग्रेप किसे बोला जाता है? तो वो बोला जाता है सैनी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे जो कि काफी अच्छा क्वेश्चन है और ऑलरेडी आपने ये क्वेश्चन कई बार सुन रखा है कि दुग्ध की रानी किसे बोला जाता है? दुग्ध की रानी किसे बोला जाता है? तो ये बोला जाता है याद रखिएगा सानिन को बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे कि रात की रानी किसे बोला जाता है? तो याद रखिएगा रात की रानी सेस्ट्रम नोक्टुरम को जाना जाता है। रात की रानी के नाम से किसे जाना जाता है? सेस्ट्रम नोक्टुरम के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे, अब यहाँ पर याद रखिए कुछ रानी के बारे में, मतलब तिलहनों की रानी, दलहन की रानी, मसालों की रानी, वस्त्रों की रानी या फिर सब्जियों की रानी के बारे में बात करेंगे। तो अब यहाँ पर आप देख सकते हो कि तिलहनों की रानी तो किसे बोला जाता है? तिल फसल को बोला जाता है। किसे बोला जाता है? तिल फसल को बोला जाता है। दलहनों की रानी मटर को बोला जाता है, मसालों की रानी इलायची को बोला जाता है, वस्त्रों की रानी रेशम को बोला जाता है और सब्जियों की रानी प्याज को बोला जाता है, जो कि आज का आपका क्वेश्चन था, जो कि अभी आपको पूछा गया था कि सब्जियों की रानी किसे बोला जाता है, तो याद रखिएगा वो बोला जाता है प्याज को बोला जाता है। किसे बोला जाता है? प्याज को बोला जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे जिसमें आपसे पूछा गया है कि वन का धान कटोरा किसे बोला जाता है, तो वो बोला जाता है बर्मा क्षेत्र को बोला जाता है। वन का धान कटोरा किसे बोला जाता है? वर्मा क्षेत्र को बोला जाता है। और भारत का धान का कटोरा किसे बोला जाता है? वो बोला जाता है याद रखिएगा छत्तीसगढ़ को बोला जाता है। और ये क्वेश्चन आपको ऑलरेडी कई एग्जाम में पूछा जा चुका है कि धान का कटोरा किसे बोला जाता है, मतलब राइस बाउल ऑफ इंडिया, तो ये बोला जाता है याद रखिएगा छत्तीसगढ़ को बोला जाता है। किसे बोला जाता है? छत्तीसगढ़ को बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे विश्व की द्वितीय रोटी किसे बोला जाता है, तो विश्व की द्वितीय रोटी आलू फसल को बोला जाता है, पोटेटो को बोला जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे जिसमें आपसे पूछा गया है कि मरुस्थल का जहाज, तो ये तो कॉमन क्वेश्चन है, आप सभी को ही पता होगा कि मरुस्थल का जहाज याद रखिए ऊंट को बोला जाता है। किसे बोला जाता है? ऊंट को बोला जाता है। क्यों? क्योंकि याद रखिए ऊंट के गद्देदार पैर होते हैं, जिससे क्या होता है ये मरुस्थल में आसानी से सफर कर सकता है, आसानी से चल सकता है। दोबारा से देख लीजिए मरुस्थल का जहाज क्यों बोला जाता है, ऊंट के पैर गद्देदार होते हैं, जिससे क्या होता है ये रेगिस्तान में या फिर मरुस्थल में आसानी से चल फिर पाता है, इसलिए याद रखिएगा इसे मरुस्थल का जहाज बोला जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे जिसमें आपसे पूछा गया है कि अनंत जीवन की आत्मा, अनंत जीवन की आत्मा किसे बोला जाता है? वो बोला जाता है मर्दा को। अगर आपसे पूछता है भारत का शर्करा कटोरा तो बोला जाता है उत्तर प्रदेश को, और अगर आपसे पूछता है विश्व का शर्करा कटोरा तो बोला जाता है याद रखिए क्यूबा को बोला जाता है। दोनों को आप एक साथ याद रखें कि भारत का शर्करा कटोरा तो किसे बोला जाता है? उत्तर प्रदेश को बोला जाता है। और अगर आपसे पूछता है विश्व का शर्करा कटोरा तो बोला जाता है याद रखिएगा क्यूबा को माना जाता है।
ठीक है, दोनों को याद रखिएगा, दोनों ही आपको एग्जाम में देखने को मिल चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे जिसमें आपसे पूछा गया है कि स्वर्ग का वृक्ष किसे बोला जाता है, तो याद रखिएगा स्वर्ग का वृक्ष, स्वर्ग का वृक्ष नारियल को बोला जाता है। और अगर हम बात करते हैं टू इन वन फसल, टू इन वन फसल किसे बोला जाता है, तो वो बोला जाता है याद रखिए सोयाबीन को। अब ये नाम इसे कैसे दिया गया है, तो इसके लिए आप याद रखिएगा कि टू इन वन फसल सोयाबीन को बोला जाता है, मतलब ये दलहन का भी काम करती है और ये तिलहन फसल का भी काम करती है। सोयाबीन जो फसल होती है याद रखिए इसे दलहन के रूप में भी हम ले सकते हैं और तिलहन फसल के रूप में भी ले सकते हैं, इसलिए इसे एक नया नाम दिया गया था और वो नाम क्या था याद रखिएगा टू इन वन फसल। ठीक है, मतलब दो फसलों की तरह ये कार्य करता है, एक तो दलहन फसल, एक होता है तिलहन फसल, दोनों के रूप में याद रखिएगा सोयाबीन को हम ग्रो कर सकते हैं आसानी से। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे जिसमें आपसे पूछा गया है कि फूलों की घाटी किसे बोला जाता है, फूलों की घाटी किसे बोला जाता है, तो वो बोला जाता है चमोली उत्तराखंड को। ठीक है, चमोली कोई प्लेस का नाम है जो कि उत्तराखंड में पड़ता है, तो उसी को याद रखिएगा फूलों की घाटी के नाम से जाना जा चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं जिसमें आपसे पूछा गया है कि वेजिटेबल मीट किसे बोला जाता है, वनस्पति मांस या वेजिटेबल मीट किसे बोला जाता है, तो वो बोला जाता है याद रखिएगा दलहन या लोबिया, लोबिया को ही बोला जाता है याद रखिएगा क्या, वनस्पति मांस के नाम से जाना जाता है। वेजिटेबल मीट के नाम से किसे जाना जाता है, चौला सॉरी लोबिया को जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे जिसमें आपसे पूछा गया है कि भारत की भ्रमणकारी संत किसे बोला जाता है, तो वो बोला जाता है तो याद रखिएगा स्वर्गीय आचार्य विनोबा भावे को। इसे आप छोड़ सकते हो, वैसे जीके के तौर पर इसे आप याद रख सकते हो, वैसे एग्रीकल्चर का क्वेश्चन तो है नहीं तो इसे आप स्किप भी कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे कि भारत का गेहूं कटोरा किसे बोला जाता है, तो भारत का गेहूं कटोरा याद रखिएगा ये बोला जाता है पंजाब को बोला जाता है। भारत का गेहूं कटोरा किसे बोला जाता है, पंजाब को बोला जाता है। अगर आपसे पूछता है श्वेत स्वर्ण, तो याद रखिएगा व्हाइट गोल्ड के नाम से कपास को जाना जाता है, वंडर ट्री के नाम से नीम को जाना जाता है, येलो गोल्ड के नाम से केसर को जाना जाता है, ब्लैक गोल्ड के नाम से अफीम को जाना जाता है और विलायती बैंगन के नाम से टमाटर को जाना जाता है। दोबारा से देख लीजिए, याद रखिएगा सारे ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सारे ही आपको याद रखिएगा एग्जाम में पूछे जा चुके हैं, आगे भी पूछे जाने की संभावना है कि श्वेत स्वर्ण के नाम से कपास को जाना जाता है, वंडर ट्री के नाम से मतलब अद्भुत फसल के नाम से नीम फसल को जाना जाता है, पीत स्वर्ण मतलब येलो गोल्ड के नाम से केसर को जाना जाता है, काला सोना मतलब ब्लैक गोल्ड अफीम को बोला जाता है और विलायती बैंगन टमाटर को बोला जाता है। और ये आपको पता ही होगा कि एग प्लांट किसे बोला जाता है, याद रखिए एग प्लांट बोला जाता है ब्रिंजल को बोला जाता है, बैंगन को बोला जाता है।
एग प्लांट बैंगन को बोला जाता है और विलायती बैंगन टमाटर को बोला जाता है। दोनों को याद रखिएगा, दोनों ही आपको एग्जाम में पूछे जा चुके हैं, ठीक है। तो आज की क्लास को बस यहीं पर विराम देते हैं। आई थिंक आपको जितने भी जो विशिष्ट नाम है या फिर उपनाम है उन सभी को यहाँ पर क्लियर करवा दिया है और आई थिंक आपको यहाँ पर कुछ पॉइंट याद हो भी गए होंगे। अगर आपको यहाँ पर लगता है कि कोई पॉइंट हमको नहीं आ रहा है तो उसे आप यहाँ पर नोट डाउन कर सकते हो, या फिर अगर किसी भी प्रकार कोई प्रॉब्लम होती है तो आप कमेंट सेक्शन में हमसे पूछ सकते हो, ठीक है। इसके बाद में आपकी जो क्लास है हमारे सेकंड चैनल पर लगेगी, तो वहाँ पर आप जरूर प्रेजेंट हो जाए। सेकंड चैनल का नाम है Agri by Deepak Sir, आप चाहो तो सर्च कर सकते हो, अदरवाइज लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन डाल दूंगा, वहाँ से आप ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। हम मिलते हैं फिर से नेक्स्ट क्लास के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय बाय, टेक केयर।